कि यहां पर हमारे साथ जोड़े हैं एक्स्क्रिसमस के मौके को है और शांती का पेगाम और प्यार का पेगाम जो है वो लेकी आने वाला पन्च हमारी इस्ताथ ना को सुनिए सेंट लूक्स चर्च जो 125 साल पुराना एक हिस्टॉरिक चर्च है स्री नगर का उसमें क्रिसमस की एक कॉंग्रिगेशन हुई है इस उस्पिशिस उकेजिन पे ये चर्च जो है स्री नगर स्मार्ट सिटी कॉर्परेशन लिमिटेड ने रेस्टोर किया है ट्यूरिजम डिपार्टमेंट का भी स्मेक रोड रहा है और कितनी खुबसूरती से स्री नगर स्मार्ट सिटी ने अथर साब की लीडेशिप में इफ्तिखार साब भी यहां पे हैं इनकी जो टीम है इनने कितनी मेहनत से कितनी अटेंशन टू डिटेल से इसको रेस्टोर क से कांगरेशन हुई है और यह इसी चीज की अकासी करता है कि हमारा पास्ट में भी एक सिंक्रेटिक कल्चर है विए वान पीपल और इस सिटी असे सिंक्रेटिक आइडेंटिटिटी और हिस्ट्रॉसिटी और उसको प्रिजर्व करने में जो सारे यह खुशाईन कदम लिये लिये इसेंज सफ़ी और यह खुशाई देश चैरिश्ट आंड वालुट और इस तेमिया मस्जिद में जुम्ह की जो निमाज है उसको रेस्टोर किया जाए और मैंने यह भी कहा है कि यह प्रियम्टिवली मस्जिद को बंद करना ठीक नीए इसी में एक रिस्पॉंसिबि पीसफुल एक इत्मॉसफेर में कंडाक्ट किया जाए और पॉलिटिसाइज ना किया जाए लेकिन मैंने कल ही ओनरिबल एलजी सहाब को एक चिठी लिखी है और उनसे दर्ख्वास्त किया है कि जामय मस्जिद में जुमे की जो निमास है उसको कायम करने की अजाज़त दी जा क्या हैं?